हेलो एवरीवन, आज के इस lecture में हम लोग conjugation के बारे में पढ़ेंगे। हमें पता है हम gene transfer in prokaryotes पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने तीन मेथड पढ़े हैं कि तीन मेथड से प्रोकैरियोट्स में जीन का ट्रांसफ़र होता है, ट्रांसडक्शन, ट्रांसफॉर्मेशन और conjugation. ट्रांसडक्शन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आज हम conjugation के बारे में पढ़ेंगे। Conjugation क्या होता है? It is the process by which one bacterium transfer genetic material to another through direct contact. दो बैक्टीरियम के बीच में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है जिससे उनका gene transfer होता है। इस प्रोसेस में एक बैक्टीरियम डोनर की तरह एक्ट करता है और दूसरा बैक्टीरियम रेसिपिएंट की तरह एक्ट करता है। जो डोनर बैक्टीरियम होता है वो अपने पिलाए से pilus का फॉर्मेशन करता है, जो कि जा कर के कनेक्ट हो जाती है, ज्वाइन हो जाती है रेसिपिएंट bacteria से, और उस pilus की वजह से एक ब्रिज का फॉर्मेशन होता है, एक कैनाल का फॉर्मेशन होता है दोनों बैक्टीरियम के बीच में, डोनर और रेसिपिएंट bacteria के बीच में। और उस ब्रिज से, जो pilus से जो ब्रिज का फॉर्मेशन हुआ है, उस ब्रिज से जीन का ट्रांसफ़र होता है या जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफ़र होता है। Conjugation में जो एलिमेंट इंपॉर्टेंट है वो प्लाज्मिड है। डोनर bacteria के बॉडी में प्लाज्मिड प्रेजेंट होना चाहिए। प्लाज्मिड क्या होता है ये भी देख लेते हैं हम लोग। Plasmid are extra chromosomal, small, circular, supercoiled, double stranded DNA present in mostly all species of bacteria. Okay, bacteria के अंदर उसका जेनेटिक मटेरियल क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है, बट उस क्रोमोसोम के अलावा एक्स्ट्रा जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है जो कि प्लाज्मिड कहलाता है। ये प्लाज्मिड किस वो सारे bacteria में प्रेजेंट नहीं होता है, लेकिन मोस्टली जितनी भी bacteria की स्पीशीज़ होती हैं उनमें सब में ये प्लाज्मिड प्रेजेंट होता है। ऐसा नहीं है कि किसी bacteria में प्लाज्मिड नहीं है तो उसके अंदर कोई डिफिशियंसी होगी या फिर वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा, बट जिस bacteria के अंदर प्लाज्मिड प्रेजेंट है तो वो उसको एक्स्ट्रा एडवांटेज दे देता है, एक्स्ट्रा एप्लीकेशन, जैसे कि किसी एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्टिविटी प्रोवाइड कर देता है। Conjugation में वो डोनर की तरह एक्ट करेगा। प्लाज्मिड जनरली दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट है कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड और दूसरा है non conjugative plasmid. Conjugative plasmid ऐसे बैक्टीरियम जिनका प्लाज्मिड conjugation में हेल्प करता है। Conjugation में कैसे हेल्प करता है? इसके अंदर ट्रा जीन प्रेजेंट होता है। बहुत सारे जीन्स प्रेजेंट होते हैं, बट जो जीन conjugation में हेल्प करता है, दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है किसी भी प्लाज्मिड को कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड बनाने के लिए। पहला तो उसका एफ F-Plasmid होना चाहिए, वो F-Plasmid का मतलब है एफ फैक्टर, फर्टिलिटी फैक्टर उसके अंदर प्रेजेंट होना चाहिए जो कि conjugation में हेल्प करता है, और दूसरा ट्रा जीन प्रेजेंट होना चाहिए उसके अंदर। नॉन कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड क्या होते हैं? जिनके अंदर ट्रा जीन एब्सेंट होता है। अगर ट्रा जीन प्रेजेंट हुआ तभी वो conjugation करवा पाएगा, अदरवाइज ऐसा प्लाज्मिड, ऐसा बैक्टीरियम जिसके अंदर नॉन कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड है, फिर वो conjugation में डोनर की तरह एक्ट नहीं कर सकता।
Conjugation की कुछ प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। Conjugation need direct cell to cell contact. दो बैक्टीरियम के बीच में डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट होना चाहिए, तभी conjugation का प्रोसेस पूरा होता है, कंप्लीट होता है। Conjugation must be of opposite mating type. दो अपोजिट मेटिंग होनी चाहिए, दो अपोजिट bacteria. एक bacteria जो डोनर की तरह एक्ट कर रहा है, जिसके अंदर प्लाज्मिड प्रेजेंट है, कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड प्रेजेंट है, उसके अंदर एफ फैक्टर प्रेजेंट है, वो बैक्टीरियम मेल कहलाता है। और दूसरा बैक्टीरियम जो रेसिपिएंट है, जिसके अंदर कॉन्जुगेटिव प्लाज्मिड एब्सेंट है, उसके अंदर कोई प्लाज्मिड नहीं है, कोई एफ फैक्टर नहीं है, तो वो फीमेल कंसीडर्ड होगा। ओके, जिस बैक्टीरियम के अंदर F-Plasmid प्रेजेंट है, एफ फैक्टर प्रेजेंट है, वो मेल कंसीडर किया जाएगा, और जिसके अंदर प्लाज्मिड एब्सेंट है वो बैक्टीरियम फीमेल कंसीडर किया जाएगा। तो यहाँ पे दो ऐसे बैक्टीरियम, एक मेल और एक फीमेल, यानी कि एक प्लाज्मिड के अंदर जिसके अंदर एफ फैक्टर प्रेजेंट है और दूसरा बैक्टीरियम जिसके अंदर एफ फैक्टर एब्सेंट है, इन दोनों के बीच में ही मेटिंग होगी, तभी conjugation पॉसिबल है। conjugation की ये कंडीशन है कि दो अपोजिट मेटिंग, दो अपोजिट बैक्टीरियम के बीच में ही मेटिंग होती है। Donor cell with F factors are F positive cells, recipient without F factor are F negative cell. ये तो हमें देख करके ही पता लग जा रहा है कि जिस बैक्टीरियम के अंदर एफ फैक्टर प्रेजेंट होगा वो F cell, F plus cell कहलाते हैं, एफ पॉजिटिव सेल कहलाते हैं, और जो रेसिपिएंट बैक्टीरियम है जिसके अंदर एफ फैक्टर एब्सेंट है वो एफ नेगेटिव सेल कहलाते हैं। Donor cell transfer F factor to recipient cell, hence recipient cells become F plus cells. जब conjugation का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, जीन का ट्रांसफ़र हो जाता है डोनर से रेसिपिएंट में, तो वो रेसिपिएंट भी कन्वर्ट हो जाता है एफ प्लस सेल में। पहले वो एफ नेगेटिव था क्योंकि उसके पास प्लाज्मिड नहीं था, लेकिन जब conjugation का प्रोसेस होता है, gene transfer हो जाता है डोनर से रेसिपिएंट में, और फाइनली जो रेसिपिएंट है उसके अंदर भी एफ फैक्टर आ जाता है और वो भी एफ माइनस से एफ प्लस सेल में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो conjugation में इन्वॉल्व होते हैं? पहला स्टेप है, इसको भी हम लोग जनरल से स्टेप्स पढ़ लेते हैं, फिर इसको हम लोग डायग्राम की हेल्प से अभी हम लोग समझेंगे डिटेल में इसको। Donor cell form a sex pilus, उसके बाद pilus attaches to recipient cell and bring the two cell together. Third step होगा only single strand of plasmid is transfer to the recipient cell. Fourth step है both the cells synthesize in a complementary strand to produce double stranded circular plasmid and also produce pilus. और लास्ट स्टेप होगा both cells are now viable donor. अब इन सारे स्टेप को हम लोग डायग्रामेटिकली डायग्राम की हेल्प से समझते हैं।
फर्स्ट स्टेप में जैसे आप देख रहे हो एक डोनर सेल है जिसको हम एफ प्लस सेल बोल रहे हैं, जिसके अंदर F-Plasmid प्रेजेंट है और pilus प्रेजेंट है, और दूसरी तरफ रेसिपिएंट बैक्टीरियम सेल है जो कि एफ नेगेटिव सेल है, जिसके अंदर केवल उसका डीएनए, क्रोमोसोमल डीएनए है, F-Plasmid उसमें एब्सेंट है। ओके, तो जो एफ प्लस सेल है वो यहाँ पे मेल की तरह एक्ट करेगा और जो एफ नेगेटिव सेल है वो फीमेल की तरह, तरह, की तरह एक्ट करेगा। दूसरे स्टेप में क्या हो रहा है, जो डोनर सेल है वो अपने pilus को रेसिपिएंट सेल के साथ अटैच कर दे रहा है। ये एक ब्रिज का फॉर्मेशन हो गया, डोनर सेल और रेसिपिएंट सेल दोनों के बीच में क्लोज कॉन्टैक्ट का फॉर्मेशन हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, तीसरे स्टेप में जो प्लाज्मिड है वो प्लाज्मिड, इसका जो जीन है वो gene transfer होंगे रेसिपिएंट सेल में। ठीक है, हमने ये पीछे पढ़ा कि जो प्लाज्मिड होता है वो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है, बट जब ये gene transfer होगा या जो प्लाज्मिड का एक पोर्शन ट्रांसफ़र होगा रेसिपिएंट में, तो सिर्फ एक स्ट्रैंड ट्रांसफ़र होता है, दोनों स्ट्रैंड ट्रांसफ़र नहीं होते हैं, केवल एक स्ट्रैंड ट्रांसफ़र होगा। ट्रांसफ़र करने के लिए प्लाज्मिड को पहले बीच से कट करना होगा। कट करने के लिए जो सब्सटेंस रिस्पॉन्सिबल है वो है रिलैक्सोसोम। रिलैक्सोसोम प्लाज्मिड को के एक पार्ट पे कट कर देता है, जिसकी वजह से कि वो, अ, थ्रेड, मतलब वो पहले, अ, सर्कुलर में था, रिलैक्सोसोम ने उसको कट कर दिया, अब वो फ्रीली मूव हो सक-, हो सकता है डोनर से रेसिपिएंट सेल की तरफ। लास्ट फाइनल स्टेप में क्या हो गया, प्लाज्मिड ट्रांसफ़र हो गया, मतलब जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफ़र हो गया। अब दोनों के पास सिंगल स्ट्रैंड प्लाज्मिड के बच गए, डोनर के पास भी सिंगल बच गया क्योंकि उसने अपना एक जो स्ट्रैंड था वो रेसिपिएंट को ट्रांसफ़र कर दिया। रेसिपिएंट के पास भी अब सिंगल स्ट्रैंडेड प्लाज्मिड है और डोनर के पास भी सिंगल स्ट्रैंडेड प्लाज्मिड है, बट प्लाज्मिड डबल स्ट्रैंडेड होता है। तो यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम कॉम्प्लीमेंट्री इन दोनों प्लाज्मिड, दोनों के अंदर डोनर सेल और रेसिपिएंट सेल के अंदर इनका कॉम्प्लीमेंट्री दूसरा स्ट्रैंड का फॉर्मेशन कर देगा। तो फाइनली क्या हो गया, दोनों के अंदर डबल स्ट्रैंडेड प्लाज्मिड हो गए और जो रेसिपिएंट सेल था, जो एफ नेगेटिव सेल था, अब उसके अंदर भी pilus का फॉर्मेशन हो गया है और वो भी अब एफ प्लस सेल में कन्वर्ट हो गया क्योंकि उसके पास भी F-Plasmid आ गया, उसके अंदर भी pilus का फॉर्मेशन हो गया और वो एफ नेगेटिव से एफ पॉजिटिव में कन्वर्ट हो चुका है और वो भी एक नया डोनर बन गया है। अब वो भी जा करके किसी नए रेसिपिएंट के साथ कॉन्जुगेट करेगा और ये फिनोमिना कैरी ऑन होता रहेगा। एप्लीकेशन क्या-क्या है conjugation की?
एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस conjugation से जो bacteria है, जो एफ नेगेटिव bacteria है, उसके अंदर वो प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो जाता है, जीनोबायोटिक से टॉलरेंस हो जाता है और ability to use synthesize new metabolite. जो ये एबिलिटी एक एफ नेगेटिव सेल के पास नहीं थी क्योंकि उसके पास F-Plasmid प्रेजेंट नहीं था, अब उसके पास F-Plasmid ट्रांसफ़र होकर के आ चुका है, तो उसको भी किसी पर्टिकुलर एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेजिस्टिविटी मिल जाएगी, जीनोबायोटिक से टॉलरेंस मिल जाएगा। जीनोबायोटिक आर द केमिकल्स, कुछ ऐसे केमिकल्स जो बैक्टीरियम के लिए हार्मफुल हैं उनको जीनोबायोटिक बोला जाता है, और उनके अंदर ये भी एबिलिटी आ गई है कि वो किसी नए मेटाबोलाइट को अब सिंथेसाइज कर सकते हैं या उसको यूज़ कर सकते हैं, जो, जो एबिलिटी उसके पास पहले नहीं थी। Okay, so this is all about conjugation. See you soon on next video lecture. Thank you.